अकाल में सारस के दारनात से तीन बजे दिन में आ गए वे जब वे आए किसी ने सोचा तक नहीं था कि ऐसे भी आ सकते हैं सारस एक के बाद एक वे जुंड के जुंड धीरे धीरे आए और धीरे धीरे चा गए सारे आसमान में धीरे धीरे उनके क्रेंगकार से भर गया सारा का सारा شहर वो देर तक करते रहे शहर की परिक्रमा देर तक छतो और बाजरों पर उनके डैनों से जरती रही धान की सूखी पत्ईों की गंद अचानक एक बुडिया ने उन्हें देखा जरूर जरूर वे पानी की तलाश में आये हैं उसने सोचा वो रसोई में गई और आंगन के बीचों बीच लाकर रख दिया एक जल भरा कटोरा लेकिन सारस उसी तरह करते रहे शहर की परिक्रमा ना तो उन्होंने बुर्या को देखा और ना जल भरे कटोरे को सारसो को तो पता भी नहीं था के नीचे रहते हैं लोग जो उने कहते हैं सारस पानी को खोजते दूर दिसावर से आये थे वे सो उन्होंने गर्दन उठाई एक बार पीचे की ओर देखा और नजाने क्या था उस निगा में दया की घ्रिना पर एक बार जाते जाते उन्होंने शहर की ओर मुड़कर देखा जरूर और फिर हवा में अपने डेने को पीटते हुए दूरियों में धीरे धीरे को गये मुसारस।